प्रणाम और नमन करते हुए कारिक्रम के शिरुवात करता हूँ तो मित्रों कैसा लग रहा है आप लोगों को? कुछ कुछ हो रहा है? तो फिर अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए पूरी तालियों की गड़़ाट के साथ राजीव दिक्षित साहब को मंच पर बुलाएं एक छोटी सी और एक गंबीर बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब राजी भाई का व्याख्यान समाप्त होता है और जब प्रश्ण उत्तर का दौर चलता रहता है उस वक्त भावनाथ तक जुड़ाओ और विशे वस्तू विशे की गहनता जो है वो पराकाष्ठा पर होती है बुलंदी पर होती है और ऐसे में हमारे कुछ मित्र अनायास बेरहमी से उठकर जाने का प्रयास करते हैं जो इस बुलंदियों को ठेस पहुँचाती है तो ये हमारी गुजारिश है कि जब तक ये कारिक्रम चलें जब तक राजी भाई नीचे नहीं उतरें आप लोग जाने की किरपा मत करें हम लोग एक छात्र हैं एक बहुत गूढ और एक गहन विशे को समझने आए हैं तो छात्रों वाले शिष्टाचार और छात्र का धर्म का निर्वाह हमें करना होगा और इसी अफेक्षा के साथ मैं मंच प्राजी भाई को स्पूर्थ करता हूँ परम पूजनिय सादवी जी सत्य प्रभाजी परम पूजनिय सादवी जी तरुन प्रभाजी उनको मेरा सादर वंदन कोटी कोटी वंदन मुझे बहुत आनंद हुआ कि आज उनकी निश्रा में आप से बात करने का समबात करने का समय मिलता है मैं आप से कल और कल के अगले एक दिन पहले और उसके एक दिन पहले तीन दिनों से जो बात कर रहा हूँ उसी बात को थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ और आज की बात मैं आपके लिए बहुत महत्तुकी मानता हूँ अब तक मैंने आपसे अश्टांग हिर्दयम के जिन सूत्रों पर चर्चा की है हम लोग हर एक विशह में आप जानते ना एक थियोरी होती है और एक प्रक्टिकल होता है तो अब तक आप समझे कि मैं आपसे थियोरी की बात कर रहा था और थोड़ी सी बात और करूँगा थियोरी की जो बची हुई है फिर उसके बाद आज मैं आपसे कुछ प्रक्टिकल बात भी करूँगा अगर मैं एक और भाशा में बात करूँ तो आप मैंसे कोई लोग अगर वकालत के पेशे में हों वकील हों तो आप जानते हैं कि कोर्ट कोई फैसला सुनाता है जज्ज्मेंट देता है तो उसका एक ऑपरेटिव पार्ट होता है फंक्शनल ऑपरेटिव पार्ट वो अब शुरू होगा आज से ऐसा आप कह सकते हैं प्लीज मुवाइल फोन स्विच ओफ कर दीजे सादवी जी आज हमारे बीच में है आप इस बात के लिए आज छूट नहीं ले सकते तो अब तक मैंने आप से जो कहा है वो सूत्र रूप में थोड़ा सा सिध्धानतिक बात हैं लेकिन सरल भाषा में विज्ञान के साथ पेश करने की कोशश की समझाने की कोशश की आज कुछ ऐसी बात है जो दैनिक जीवन में आप प्रयोक करें इन सूत्रों का प्रयोक तो करना ही है इसके लिए तो कोई विकल्प नहीं है लेकिन इन सूत्रों के आधार पर आगे भी बहुत कुछ है जो बागवट जी ने कहा है। सादवी जी चुकी यहाँ पर हैं तो उनकी जानकारी के लिए एक छोटी सी बात जो आपके लिए पुरानी लगेगी शायद उनके लिए नहीं होगी और मैं उनको इसलिए भी यह कहन चाहता हूं कि वो अपने व्याख्यानों में हर बार ये बातें सेकुणों लोगों तक कह सकती हैं। सादवी जी यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं साड़े तीन हजार साल पहले भारत में एक महान व्यक्ति हुए उनका नाम था महर्शी बागभट उनकी लिखी हुई दो शास्त्रिय पुस्तकों पर हम चर्चा कर रहे हैं। एक उनकी पुस्तक है अश्टांग हिर्दयम। दूसरी पुस्तक है उनकी अश्टांग संग्रहम। ये दोनों पुस्तकों में महर्शी बागभट ने साथ हजार सूत्र लिखे हैं। संस्कृत में लिखे हैं। ये सूत बागवट जी ने लिखे है बागवट जी महरशी चरक के शिश्य थे चरक रिशी का नाम हम सब जानते हैं चरक रिशी के वो शिश्य थे और सबसे बहतुरीन शिश्यों में उनकी गिंती होती है सबसे इंटेलिजेंट पाने जाते हैं चरक रिशी ने जितना शोद कारी किया, बागवट जी ने उससे भी जादा किया, 135 वर्ष उनकी आयू रही, 135 वर्ष में लगभग आप समझ लीजे, 18 वर्ष छोड़ कर, 18 वर्ष वो ये कहते हैं कि मैं प्राथमिक अध्यन करता रहा, तो 18 वर्ष छोड़ कर बाकी सारे चास से जादा उन्होंने observations किये, आज का जो विज्यान हैं जिसको हम आधुनिक विज्यान कहते हैं ये पूरा observation पर आधारित है, observation को हिंदी में क्या कहते हैं? हाँ निरीक्षन निरीक्षन परिक्षन या निरीक्षन हाँ प्रयोग या परिक्षन या निरीक्षन तो अगर जैसे उन्होंने कोई सूत्र कह दिया तो उसका पचास बार परिक्षन किया अलग-अलग परिस्थितियों में अलग-अलग लोगों पर किया और जब उन्होंने देखा कि परिनाम वही है तब सूत्र लिखा अब हम कलपना करें कि साथ हजार सूत्र लिखे हो और एक एक सूत्र पर पचास-पचास परीक्षण उन्होंने किये हो तो पूरी जिंदगी उनकी इसी में निकल गई महर्शी बागवट बाल भ्रह्मचारी थे अंतिम समय तक वो भ्रह्मचारी का ही पालन करते रहे ग्रहस्त आश्रम उन्होंने नहीं जिया लेकिन वो मानते थे कि ग्रहस्त आश्रम बहुत महत्तुका है तो ऐसे महर्शी बागवट के सूत्रों को मैं पिछले 6 साल से पढ़ता रहा और भारत की आज की जो परिस्तिती है मैं मानता था और आज भी मानता हूँ कि उसमें ये बहुत अनुकूल है आज हमारे भारत की परिस्तिती ऐसी है 112 करोड लोग इस देश में रहते हैं इन मेंसे करीब 75-80 करोड लोग बीमार हैं सरकार कहती है कि सिर्फ 30 करोड लोग हैं स्वस्थ, बाकी सब हैं बीमार, अलग-अलग बीमारियां हैं, बात की बीमारियां हैं, पित की हैं, कफ की हैं, और इन बीमारियों का इलाज करने के लिए भारत में कुल मिलाकर 23 लाख डॉक्टर हैं, रजिस्टर्ड, जो MBBS, BAMS और BH 3 लाख रजिस्टर्ड डॉक्टर हैं, अगर अन रजिस्टर्ड डॉक्टर भी इसमें मिला दें, तो सरकार कहती हैं लगबग अन रजिस्टर्ड डॉक्टर भी इतने ही हैं, 25 लाख के आसपास, तो कुल मिलाकर हम 50 लाख डॉक्टर मान लें, अन रजिस्टर्ड और रजिस लगाया कि अगर 30 व्यक्ति एक डॉक्टर के सुपूर्द कर दिये जाएं तो 50 लाख डॉक्टर हैं मुश्किल से 1.5 करोड लोगों का इलाज हो सकता है और रोगी 75 से 80 करोड हैं तो बागवट्टी जी एक सूत्र लिखकर चले गए वो यह कहते हैं कि हर व्यक्ति अपनी चिक स्वयम कर सकता है और इस बात को उन्होंने कहा कि 85 प्रतिशत् चिकित्सा बहुत आसान है जो कोई भी Church स्वयम कर सकता है 15 प्रतिशत्चा साथोड़ी मुशकिल है जिसमें आपको विश्यशक्य की मदद की जरूरत पड़ती है तो मैंने सोचा क्यों ना यह 85 प्रतिशत्च जो आसान है वो लोगों तक पहुँचाई जाए इस द्रश्टी से ये व्याख्यान शरंखला आयोजित की है यहाँ पर श्रीमती प्रभादेवी जैप्रकाश जी के नाम से चलने वाला एक ट्रस्ट है उसके मुख्य व्यक्ती मेरे साथ है श्रीश शुभाकान जी दाश और उनके पुत्र है प्रदीब भाई और उनके सब सहियोगी नरेंजन भाई और मेगानी जी इन सब ने मिलकर या आयोजन किया और मेरे जीवन का ये पहला व्याख्यान है जो मैं इस विषय पर दे रहा हूँ इसके पहले इस विषय पर मैंने कहीं बात ही नहीं की क्योंकि अभी तक तो मैं अध्ध्यनी ही करता रहा और ये बात करने का ऐसा हो गया कि एक दिन मैं शोबाकान जी के घर खाना खा रहा था प्रदीब भाई के साथ बात हो गई कि क्यों ना इस विशे पे बात किया जाए तो ऐसे ये तै हो गया अनायास लेकिन मुझे लगा कि ये शायद सार्थक हुआ कई लोगों ने मुझे कहा और खासकर बाबुजी माने शोबाकान जी ने मुझे कहा कि तुम पुराने भाशन देना बंद कर दो वो जो पेपसी कोका कोला वाले और विदेशी स्वदेशी वाले या डबलू टियो वाले ये ही कहो शायद बहुत लोग ऐसा कहते हैं अगर ऐसा सबका मन बना तो शायद इस विशे में मैं आगे भी और जादा गहराई से रिसर्च करके बात करता रहूँगा तो अब तक हमने तीन दिन की व्याख्यान महला पूरी की है आज चौथा दिन शुरू हो रहा है तो कल तक के जितने सूत्र थे वो एक बार मैं आपको दोहरा दूँ ताकि आपको याद हो जाएं कल का सबसे पहला महत्तु का सूत्र मैंने बोला था कि आप खाना खाने के बाद पानी न पिए पानी हमेशा डेड़ गंटे के बाद पिए कारण मैंने उसका बहुत विस्तार से बताया था उसमें दुबारा जाने की जरूरत नहीं है वो पहला सूत्र था कल का दूसरा सूत्र था कि पानी जब भी पिएं तो घूट-घूट भरके पिएं एक-एक सिप लेकर पानी पिएं जैसे आप गरम दूद पिते हैं या गरम चाय या गरम कॉफी पिते हैं और उसका कारण भी मैंने आपको समझा दिया था तीसरा सूत्र है कि आप जब भी पानी पिएं तो ठंडा ना पिएं कभी भी ठंडा पानी ना पिएं हमेशा गुनगुना पानी हमेशा गुनगुना पानी पिए वैसे जैन्दरशन में इसी को पक्के पानी के चाहता है इसको बात वो बिल्कुल वेख्यानिक है बागवत्ट जी भी उसका समर्थन करते है हमेशा गुनगुना पानी पीने की कोशिश करे आप मैंसे कई लोगों ने सवाल पूछे थे कि गर्मियों में भी क्या गुनगुना पानी पीएं बागवट जी की माने तो गर्मियों में भी गुनगुना पी सकते हैं लेकिन कोई बहुत तकलीफ आये तो मिट्टी के बरतन का पानी आप गर्मी के दिनों में तीन-चार महीने पी सकते हैं। फिर चौथा सुत्र ये था कल का, कि पानी कभी भी पिएं तो सबेरे उठते ही सबसे पहले जरूर पिएं। माने सुबे की शुरूरात पानी से करें और उसमें मैंने बताया था कि मूँ का कुला कि ये बिना वो उठते ही पानी आपको पीना है। क्योंकि रात को जब आप सोते हैं तो जो कुछ भी लार मुँ में बनी है, ये बहुत ही कीमती है, इसका औशदी अगुण बहुत है। और जैन दर्शन में इसको अहिंसा के साथ जोड़ा हुआ है, और वो मैंने करके भी देखा है कि सुबे की लार गलती से भी आप किसी चीटी या चीटा या मक्षी पे थूख दो, वो तुरन मर जाएगा। से जोड़ा, तो ये चार सूत्र मैंने कल आपको बताए थे, ये बहुत फंक्शनल है, और इसके पहले पाँच सूत्र पिछले दो दिनों में मैंने बात की थी, आने वाले शायद एक दिन मैं सब सूत्रों को फिर से रिपीट कर दूँगा ताकि आपको भूलने ना पाए, आसानी से याद है, अभी मैं आगे बढ़ता हूँ, कल के सूत्र को आगे बढ़ते हुए, मैं एक सूत्र आपके सामने रख कहता हूँ, बागवटी जी कहते हैं बहुत गहरी बात, वो ये कहते हैं, ये सादवी जी हैं, इसलिए मुझे आज कहना बहुत उपयोगी भी लग करें, ऐसानी कि कभी भी कुछ भी खा लिया, हमारा ये जो शरीर है, ये कभी भी कुछ भी खा लेने के लिए नहीं है, इस शरीर में जठर है, मैंने आपसे कहा, उसमें अगनी प्रदीप्त होती है, तो बागवटी जी कहते हैं कि जब जठर में अगनी सबसे ज्यादा मल, मूत्र, मेद और आपकी अस्थियां इनका विकास होगा तो कभी भी कुछ ना खाएं ये पद्धिती भारत की नहीं है ये यूरोप की है यूरोप में डॉक्टर्स हैं वो हमेशा कहते हैं कि छोड़ा थोड़ा खाते रहो कभी भी खाते रहो हमारे यह नहीं है थोड़ा के पेट में अगनी की प्रभलता हो जठर अगनी की प्रभलता हो बागवट जी ने इस पर बहुत रिसर्च किया और वो कहते हैं कि देड़ दो साल के रिसर्च के बाद उनको पता चला कि जठर अगनी कौन से समय सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो वो कहते हैं कि जब सू सूर्य के उदय होने से लगभग धाई घंटे तक जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीवर होती है। सूर्य चार वजे निकलाता है। अगर मैं सिक्किम में बात करूँगा तो और पंद्र मिनट पहले हो जाएगा। और यही बात अगर मैं गुजरात में जाकर करूँगा तो आपसे समय थोड़ा भिन्न हो जाए। तो सूर्य के साथ इसको ध्यान रखें। तो सूर्य का उद्य जैसे ही हुआ। उससे अगले धाई घंटे तक जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीवर होती है। तो बागवट जी कहते हैं कि इस समय सबसे ज़्यादा भोजन करें। इस समय सबसे ज़्यादा भोजन करें। वो तो एक जगय यहाँ तक कह देते हैं कि आप अगर संभव हो तो साड़े नौ बजे के अंदर ही लंच करें। साड़े नो बजे के अंदर ही लंच करें, माने ब्रेकफास्ट गायव, नाश्ता छोड़े हैं, सीधे ही भोजन करें, यहां तक वो कहते हैं, वो यह कहते हैं कि सुबह साड़े नो बजे तक अगर आपने भरपिट भोजन किया है, तो इस मैंसे जो कुछ भी बनेगा, वो एक एक बूंद, एक एक अन्म का टुकड़ा, एक एक दाने का टुकड़ा आपके शरीर के लिए उपियोगी होगा, क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि सुबह साथ बजे से, आपके हिसाब से मैं कह रहा हूं, साथ बजे से साड़े नो, जठर अगनी बहुत तीवर होती है, इठर अगनी के काम करने का सबसे अच्छा समय है, साथ से साड़े नो, सूर्योदै से ढाई गंटे तक, फिर इसी तरह से हिर्दै, हिर्दै के काम करने का समय है सबसे ज़्यादा, ब्रह्मु महूर्त से ढाई गंटे पहले, ब्रह्मु महूर्त आप समझते हैं, चार साड़ क्योंकि हिर्दय जब सबसे ज़्यादा सक्रियों होगा तो हिर्दय घात भी उसी समय होगा इसलिए 99% हरट अर्ली मॉर्निंग्स में ही होते हैं क्योंकि हिर्दय के काम करने का उस समय सक्रियता सबसे ज़्यादा है इसी तरह हमारा लीवर है इसी तरह किड्नी है इसकी पूरी ने तै किया है उसको भगवान ने तै किया है तो आपका जठर अगनी है ये सबसे अच्छा साथ से साड़े नो तो आप भरपेट खाना खाईए ठीक है फिर आप बोलेंगे जी दुपहर को भूख लगी तो थोड़ा और खा लीजे लेकिन बागवटी जी कहते हैं कि सुबह क का खाना सबसे ज़्यादा अगर आज की भाशा में मैं कहूं तो आपका जो ब्रेकफास्ट है ना वो हैवियर से हैवियर होना चाहिए बारी से बारी ब्रेकफास्ट जितना खाते हैं ज़्यादा भी खा लीजे कोई फरक नहीं पड़ता सुबह के नाश्टे में भरपेट खाईए फिर वो कहते हैं दुपहर का भोजन अगर आप कर रहे हैं तो इसको थोड़ा कम करिए नाश्टे से दुपहर का भोजन नाश्टे से कुछ कम करिए एक तिहाई कम कर दीजे और रात का भोजन दुपहर के भोजन का एक तिहाई कर दीजे अब सीदे से मैं कहता हूँ, अगर आप सवेरे छे रोटी खाते हैं, तो दुपहर को चार ले लीजे और शाम को दो ले लीजे अगर आपको आलू का पराठा खाना है, या गोवी का पराठा खाना है, आपकी जीव स्वाद के लिए मचल रही है तो बागवटी जी कहते हैं कि सब कुछ सवेरे खाओ, आलू का पराठा खाओ, गोवी का पराठा खाओ, मूली का पराठा खाओ, जो आपको खाना है हालां कि जैन है तो आलू का पराठा तो निशिद है, मूली का भी निशिद है आपके लिए फिर अगर जो जैन नहीं है उनके लिए आपको जो जादा अच्छा लगता है खाने में मैं आपको एक वाक्य में कहता हूँ जो चीज सबसे जादा पसंद है वो सुबह खाओ रजगुल्ला पसंद है तो सुबह खाओ रबड़ी खानी है तो पसंद है तो सुबह खाओ जलेभी खानी है तो सुबह खाओ इमरती खानी है तो सुबह खाओ जो भोजन आपको सबसे जादा पसंद है वो सुबह खाओ, पेट भर के खाओ, वो ये कहते हैं कि इसमें छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, पेट भर के खाओ, तो पेट की संतुष्टी हुई, मन की भी संतुष्टी होती है, और बागमट्टी जी कहते हैं कि भोजन में मन की संतुष्टी, पेट की संतुष्टी से बोक्टर्स लोग जो गिनते हैं ना हाला कि वो है नहीं लेकिन उन्होंने जो कहा है वो पीनियल ग्लेंड के बारे में हैं यह जो पीनियल ग्लेंड है इसमें से बहुत सारा रस निकलता है जिनको हम हार्मोंस कह सकते हैं कुछ एंजाइम से यह संतुष्टी के लिए सबसे जाएम चाहिए शरीर को नियमित रूप से समान अंतर पे निकलते रहते हैं और जो भोजन से तरपती नहीं है तो गड़बड होती है पीनियल ग्लेंड और पीनियल ग्लेंड की गड़बड़ी पूरे शरीर में पसर जाती है और आपको तरह तरह के रोगों का शिकार बना दे अगर आप तरपत भोजन नहीं कर पा रहे हैं तो निश्चत रूप से 10-12 साल के बाद आपको मानसिक कलेश होगा और रोग होंगे मानसिक रोग बहुत खराब है आप सीजोफरेनिया के शिकार हो सकते हैं डिप्रेशन के शिकार हो सकते हैं आपको कई ऐसी गंबीर बीमारिया हो सकती हैं बागबटी जी कहते हैं कि आप भोजन करते हुए अगर संतुष्ट नहीं हैं तो 27 तरह की बीमारियों से ग्रसित हो सकते हैं उनकी पूरी सूची है वो पुस्तक में हैं कभी भोजन करें तो पेट तो भरे ही मन भी तरप्त हो और मन के तरप्त और पेट के भरने का सबसे अच्छा समय सवेरे का ही है अब मैंने ये बागबटी जी के सूत्र को चारो तरफ देखना शुरू किया तो मुझे पता चला कि मनुष्य को छोड़कर जीव जगत का हर प्राणी इस सूत्र का पालन कर रहा है मनुष्य को छोड़कर क्योंकि मनुष्य को में मूर्ख मानता है हाला कि मनुष्य अपने को होशयार समखता है लेकिन मनुष्य से ज्यादा होशयार ये जीव जगत के प्राणी है आप चुडिया को देखो चुडिया कितने भी तरह की चुडिया सवेरे सूरज उगते ही उसका खाना शुरू हो जाता है और भर पेट खाती है, छे बजे के आसपास आप राजिस्थान में निकल जाओ, गुजरात में निकल जाओ, सब चुडिया अपने अपने काम पे लगी हुई है खाना खाने में, खूब जम के खाती है, और पेट भर गया, उसके चार घंटे के बाद ही पानी पीती है, दुप बकरी, बकरे, बेड, गधा, घोडा, सब सुबह उठते ही खाना खाना शुरू करेंगे, और पेट भर के खाएंगे, चक के खाएंगे, फिर दुपहर को आराम करेंगे, तो ये सारे जानवर, सारे जीवजन्तु, आप सांप को देखो, बिच्छु को देखो, कीडी को चींटे को देखो, सब जानवर, सब जीवजन्तु, जो हमारी आँखों से दिखते हैं, जो नहीं भी दिखते हैं, ये सब का भोजन करने का समय, सबेरे सूरियोदे का ही है, सूरियोदे के साथ ही ये सब भोजन करते हैं, इसलिए ये हम से जादा स्वस्त रहते हैं, मैंने बंदर और आप में एक ही अंतर है कि उसको पूछे आपको नहीं है बाकी सब कुछ एक है आपका हिर्दय बंदर का हिर्दय आपका लीवर बंदर का लीवर आपकी किड्नी बंदर की किड्नी सब कुछ समान है मा का गरभाश है बंदरिया का गरभाश है सब समान है एक ही अंतर करनाटक में एक उडुपी नाम की जगह है वहां रहते हैं बहुत बड़े प्रोफेसर हैं मेडिकल कॉलेज में काम करते हैं उन्होंने एक बड़ा गहरा रिसर्च किया उन्होंने कहा कि मैंने जिंदगी भर मनें 15-16 साल उन्होंने एक रिसर्च किया कि बंदर को बीमार तो उन्होंने तरह तरह के वाइरस और वेक्टीरिया बंदर को डालना शुरू किया कभी इंजेक्शन के माद्यम से कभी किसी माद्यम से वो कहते हैं कि मैं 15 साल असफल रहा बंदर को कुछ नहीं हो सकता और मैंने का कि आपने ये बता दिया कि ठीक है बंदर को कुछ नहीं बढ़ता ही नहीं तब उन्होंने एक दिन रहस्य की बात बताई वो आपको भी मैं बता देता हूं कि बंदर का जो ब्लड है ना उसका आरेच फेक्टर दुनिया में सबसे आदर्श है और आपका आरेच फेक्टर जब नापता है ना कोई डॉक्टर तो बंदर से ही कंपेर कर होता है वो बताता नहीं आपको यह अलग बात है कंपरीजन बंदर से होता है कारण उसका है कि उसको कोई बीमारी आ नहीं सकती ब्लड में कॉलस्टरॉल बढ़ता नहीं ट्राइगलिसराइट कभी बढ़ता नहीं डाइबिटीज कभी होती नहीं शुगर कितनी भी बाहर से इंट्रियूज करो उसके ब्लड में टिकती नहीं तो वो प्रोफेसर साब कहते हैं यार ये सब एक ही चक्कर है कि बंदर सबेरे ही सबेरे भर पेट खाता है जो आदमी नहीं खा पाता तो वो प्रोफेसर रवींद्रना शानवाग ने कुछ अपने मरीजों को कहा कि देखो ब किसी का कॉलेस्ट्रॉल कम हो गया किसी के घुटने का दर्द कम हो गया किसी के कमर का दर्द कम हो गया किसी का कुछ किसी का कुछ गैस बनना बंद हो गई पेट में जलन होना बंद हो गई नीद अच्छी आने लगी वगरा वगरा सारे इंप्रूब्मेंट वो बोलते हैं हो वो सुबह ही खाईए तो सुबह का खाना fix करिए, समय तै करिए तो समय मैंने आपको बता दिया सूरा जूगा और धाई गंटे तक मने साड़े नो बजे तक जादा से जादा दस बजे तक आपका भोजन हो जाना चाहिए और ये भोजन तभी होगा जब आप नाश्ता बंद करेंगे ये नाश्ता हिंदुस्तानी चीज नहीं है ये अंग्रेजों की है और आप जानते हैं न हमारे याँ चक्कर क्या चल गया है नाश्ता थोड़ा कम करेंगे लंच थोड़ा ज़ादा करेंगे डिनर उससे भी ज़्यादा करेंगे सवा सत्या नाश एकदम उल्टा बागवट्टी जी कहते हैं कि नाश्ता सबसे ज़्यादा करो लंच उससे कुछ कम करो डिनर सबसे कम करो हमारा बिल्कुल उल्टा चक्कर है डिनर सबसे ज़्यादा लंच उससे कुछ और नाश्टा सबसे कम ये अंग्रेज और अमरीकियों के लिए नाश्टा कम है कारण पता है वो लोग नाश्टा हलका ही करें तो उनके लिए अच्छा है हमारे लिए नाश्टा जादा ही करना बहुत अच्छा है कारण उसका एक ही है कि अंग्रेजों के देश में सूरे नहीं निकलता साल में 8-8 महिने तक सूरज के दर्शन नहीं होते और यह जो जठर अगनी है न यह सूरज के साथ सीधे संबंदित है जैसे जैसे सूरे तीवर होगा अगनी तीवर होगी जैसे जैसे सूरी कम होगा, अगनी भी कम होगे तो यूरोप और अमेरिका में सूरज निकलता नहीं साल में 8-8 महीने बरफ पड़ती है माइनस 40 डिग्री सेंटिग्रेट तापमान होता है तो वहाँ जब सूरज है नहीं तो जठर में अगनी हो नहीं सकती तो वो नाश्टा हैवी नहीं कर सकते करेंगे तो उनको तकलिफ हो जाए इसलिए मैंने सबसे पहले दिन जो सूत्र बोला था अपनी आबो हवा, अपना परियावरन, अपना बातावरन, अपनी तासीर इसको ध्यान में रखकर ही चले तो आपके देश की जो आबो हवा और तासीर है वो ये कि हर दिन सूरज निकलता है सुबह, निश्चित रूप से निकलता है अगले दिन भी निकलेगा, करोणों साल से निकल रहा है अगले करोणों साल तक निकलेगा इसलिए भारत में Every morning is good morning सभी सुबह अच्छी है यूरोप वाले तरस्ते हैं Good morning के लिए अच्छी सुबह होती नहीं वहाँ इसलिए हर एक आदमी दूसरे को विश करता है May I wish you to have a good morning इसलिए वो good morning वाले लोग है हमारे यहां तो Every morning is good morning तो हम good morning में क्यों फसे हुए है तो good morning से निकलिए नमस्ते में आईए नमशकार में आईए वड़कम में आईए यह good morning आपके लिए काम की चीज नहीं है और यह good morning जुड़ी हुई है आपके पेट से जितनी अच्छी सुबह होगी माने सूर्य जितना अच्छा होगा उतनी तीवर जठर अगनी होगी उतना ही अच्छा भोजन करिए तो वो कहते हैं कि सुबह का खाना आप भर पेट खाईए माने नाश्टे को लंच में बदल दीजे ठीक है साड़े नो बजे तक, दस बजे तक जादा से जादा फिर आप इसमें तर्क और कुतर्क मत करिए जी हमको दुकान जाना है हमको आफिस जाना है हमको दुनियादारी समालनी है किस के लिए? इसी पेट के लिए ना ये दुनियादारी कर किस के लिए है? आप इसी पेट के लिए ना तो पेट तो दुरुस्त होने के लिए बागवट जी कहना है कि भाई इसको समाल लो तो दुनियादारी समलती है और ये गया तो दुनियादारी समाल के करेंगे क्या मालीजे पेट ठीक नहीं है स्वास्त ठीक नहीं है आपने दस हजार करोड कमा लिया क्या करेंगे डॉक्ट को देने से अच्छा किसी गोशाला वाले को दे दीजे पेट दुरुस्त कर लीजे तो पेट आपका है तो दुनिया आपकी है यह आप जान लीजे इसलिए पेट को दुरुस्ती के लिए बागवट जी कहते सुवे का खाना भर पेट काईए माने आप बाहर निकलें घर के तो उच्छक कर खाना खाके निकलिए भोजन करके ही निकलिए दुपहर को बारे बजे से एक बजे के बीच में जठर अगनी की तीवरता कम होना शुरू होती है तो उस समय थोड़ा कुछ हलका खाएं माने जितना सुबह खाया उससे कुछ कम खाएं तो अच्छा है ना खाएं तो और भी अच्छा है खाली फल खालें जूस पीलें दही पीलें मठा पीलें आदी आदी शाम को फिर खाएं अब शाम का बागवट जी कहते हैं कि आपने एक चीज़ देखिया ना वो बहुत प्रकृती से सीखने की जरूरत है दीपक दीपक भरा तेल का दीपक आप जलाना शुरू करिए तो प भूज्झने से पहले वो बहुत तेज जलेगा ये Murim हैं जठरणी सुबह सुबह बहुत तीवरों और शाम को जब सूर्यस्त होने जा रहा है तब भी तीवरभी बहुत तीवरों तो कहते हैं सुरज के रहते ठें खालो सूरज डूबा तो अगनी भी डूबी तो वैसे तो जेन दर्शन में काई रात्री भोजन निशेद है बागवट जी भी यही कहते है तरीका अलग है बस आप हिंसा के लिए कहते हैं वो स्वास्त के लिए कहते है वो यह कहते हैं शाम का खाना तो सूरज रूबने के बाद दुनिया में कोई नहीं खाता गाय को खिला के देख लो नहीं खाएगी बैस भी नहीं खाती खिला के देख लो बकरी भी नहीं खाएगी बकरा गदे को खिला के देख लो खाता नहीं बिल्कुल नहीं खाता आप खाते हैं तो आप अपने को compare कर लीजे कि किसके साथ हैं आप कोई जानवर कोई जीवराशी सूरज डूबने के बाद खाती नहीं तो आप क्यों खा रहे हैं प्रकरती का नियम बागवट जी कहते हैं पालन करिए माने रात का खाना जल्दी कर दीजे सूरज के रहते रहते माने 5-6 बजे के आसपास आप के हां सूरज डूबता है 6 बजे या साड़े 6 बजे वही समय सबसे अच्छा है डूबने से पहले अब कितना पहले तो बागवट जी ने उसका कैलकुलेशन दिया 40 मिनट पहले सूरज डूबने का समय पता कर लीजे चिन्नई में सूरज शाम को 7 बजे डूब रहा है तो 6 बजे 20 मिनट तक 6 बजे डूब रहा है तो 5 बजे 20 मिनट तक ये हिंदुस्तान के किसी भी कोने में चले जाईए सूरज डूबने से 40 मिनट पहले का ही निकलेगा तो 40 मिनट पहले शाम का खाना खालीजे और सुबह का तो सूरज निकलने के ढ़ाई गंटे तक कभी भी खालीजे दोनों समय पेट भर के खालीजे फिर कहेंगे जी रात को क्या तो रात के लिए बागवट्टी जी कहते है कि एकी चीज है रात के लिए कि आप कोई तरन पदार्थ ले सकते है जिसमें सबसे अच्छा उन्होंने दूद कहा है सादवी जी तो वो भी नहीं ले सकते है सादू तो वो भी नहीं ले सकते है लेकिन आप ग्रहस्ती लोग है तो इतनी छूट चाहें तो आप ले सकते है बागवट जी कहते हैं कि शाम को सूर्व डूबने के बाद मैंने आपको कल कहा था हमारे पेट में जठर इस्थान में कुछ ऐसे हार्मोन्स या इंजाइम्स या रस पैदा होते हैं जो दूद को पचाते हैं इसलिए वो कहते हैं सूर्व डूबने के बाद जो चीज खाने वाली है वो दूध है या पीने वाला है वो दूध है तो रात को दूद रख लीजे छे बजे तक भरपेट खाना रख लीजे सुबह का खाना अगर आपने साड़े नो दस बजे खाया तो शाम को छे बजे खूब अच्छी सी भूक लगेगी फिर आप कहेंगे जी हम तो दुकान पर बैठे हैं छे बजे तो डबबा मंगा लीजे दुकान में डबबा आ सकता है हाँ डबबा आने में कोई तकलिफ नहीं है दुकान में आप छे बजे बैठे हैं डबबा आपका आ सकता है और मैं आपको हाद जोड़ कर कह रहा हूँ आप मेंसे कोई भी डाइबिटिक पेशेंट है कोई भी asthmatic patient है किसी को भी बात का गंवीर रोग है आज से ये सूत्र चालू कर दीजे तीन महीने बाद आप खुद मुझे फोन करके कहेंगे राजी भाई पहले से बहुत अच्छा हूँ शुगर लेवल कम हो रहा है अस्थमा मेरा पहले से कम हो रहा है triglyceride चेक कर लीजे और इस सूत्र को शुरू कर दीजे तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे पहले से कम होगा VLDL, LDL आज चेक कर लीजे तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे बहुत तेजी से घटेगा HDL आज चेक करा लीजे तीन महीने बाद चेक करा लीजे, बहुत तेजी से बढ़ेगा, और HDL बढ़ना ही चाहिए, LDL, VLDL कम होना चाहिए, तो ये सूत्र बागवट जी का जितना संभव हो, आप इमानदारी से पालन करिए, वो आपको स्वस्थ रहने में बहुत मदद करेगा, अब इसके आगे का एक सूत्र, बागवट जी कहते हैं, कि जब भी आप खाना खाएं, तो हर समय ये बात का ध्यान रखें, हर समय, कि दो ऐसी विरुद्ध वस्थुएं एक साथ ना खाएं, जिनका गुण और स्वभाव एक दूसरे के विपरीत है, दो विरुद्ध वस्थुएं, एक साथ बताईएं, एक सो तीन वस्थुएं हैं, जो एक दूसरे के एक दम खिलाफ हैं, एक सो तीन वस्थुएं, जैसे सबसे पहली वस्थुएं उन्होंने बोली है, प्याज और दूद्ध, दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं, दूद्ध और प्याज साथ में खाया, तो बीसियों बीमारी आने ही वाली है सबसे ज़्यादा बीमारी आएंगी त्वचा की आपको सुराइसिस होगा आपको एक्जीमा होगा आपको खाज होगी, आपको कुजली होगी अगर प्याज दूद साथ में खा रहे हैं तो कभी भी ना खाए इसी तरह से वो कहते हैं कि कटहल कटहल को क्या कहते हैं कटहल समझते जैक फूट दूद और जैक फूट कभी नखाएं दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन और दूद और ऐसा कोई भी फल साथ में न खाएं जो सिट्रिक एसिड प्रधान है सिट्र कैसिट आप समझते हैं संत्रा, मुसम्मी, नारंगी, अंगूर, खटी चीज एक खटी चीज तो आपकी बनाई हुई है एक खटी चीज भगवान की बनाई हुई तो भगवान की बनाई हुई खटी चीज है दूद के साथ जानी दुश्मन है बागवट जी ने बहुत साल रिसर्च करके बताया एक ही खटा फल है जो दूद के साथ खाएं वो है आवला आवला ही एक फल है खटा है सिट्रिक एसिड भरपूर मात्रा में है विटेमिन सी भरपूर मात्रा में है केलशियम उसमें भरपूर है यही एक फल है जो दूद के साथ जरूर खाएं बाकी कोई फल जिसमें खटापन है वो दूद के साथ ना खाएं आम भी आम अगर खटा है तो दूद के साथ ना खाएं मीठा है तब ही खाएं आम और दूद कोई दोस्ती बहुत जबरजस्त है लेकिन खटे आम की दूद से दोस्ती नहीं है मीठा आम, एकदम मीठा आम, पका हुआ आम उसी को दूद के साथ खा सकते एक और उन्होंने गिना है वैसे तो आप जेन हैं तो ये बात आपके लिए हलागू ही नहीं होती लेकिन जेन नहीं है, इसलिए कह रहा हूँ तो कभी भी शहद और घी एक साथ ना काएं दुनिया का सबसे खराब जहर है ये शहद और घी शहद घी साथ में ना काएं शहद खाना है तो घी ना काएं, घी खाना है तो शहद ना काएं इसी तरह से उड़त की दाल और दही गलती से भी साथ में ना खाएं। उड़त की दाल। वैसे तो मैंने कल बोला था दुईदल। दुईदल में सबसे खतरनाक है उड़त की दाल। उड़त की दाल के बारे में जितनी भी रिसर्चिस भारत में हुई हैं वो ये कहती हैं कि य इसलिए ये अकेला ही खाएं, इसके साथ दही नहीं खा सकते, उड़त की दाल के साथ, दालों की राजा है, राजा अकेला ही रहता है, ऐसा कहा जाता है, तो कहते हैं, उड़त की दाल भरपूर खाएं, मना नहीं है, लेकिन अकेली खाएं, और बाकी जो दाले हैं, अरहर की द और लगार लगा के खाएं, ताकि तासीर गरम हो जाए उसकी, या t गरम करके खाएं, तासीर उसकी गरम हो जाएं, लेकिन मेरी आपको विरिंव रविंती है, उरद की डाल के साथ तो बिल्कुल ना धही खाएं, ना मठ्ठा काएं, बगारा हुआ भी नहीं खाएं बागवट जी कहते हैं कि चले गई नहीं मैंने इस पे मेरे अपने शरीर पे एक्सपरिमेंट किया मैंने एक दिन कहा कि चलो खा के देखते हैं बागवट जी ने कहा ना खाएं खा के देखें क्या होता है शरीर को तो मैंने खाने से पहले मेरा blood pressure check किया और उड़त की दाल खाने के बाद दही खाया और फिर blood pressure check किया तो मेरा blood pressure 22-25% बढ़ा हुआ था फिर मैंने सोचना शुरू किया कि रोज रोज अगर मैं ये खाने लगूँ उड़त की दाल और दही उड़त की दाल तो 100% 6-8 महिने में heart attack आई जाएगा इसका मतलब माताओं बहनों से हाथ जोड़कर निवेदन है दही बढ़ा कभी भी नहीं क्योंकि दही बढ़ा में उड़त की दाल का बढ़ा अगर है तो दही बिलकुल नहीं अगर आपको दही बढ़ा खाना ही है तो मूंग की दाल का मुंग की दाल का बड़ा है दही बगार कर या मठा बगार कर आप ले सकते हैं उड़त की दाल का बड़ा अगर बनाया है तो दही के साथ तो गलती से भी नहीं उड़त की दाल का बड़ा सीधे चटनी से खा सकते हैं दही से नहीं और अगर शादी व्याह है आपके घर में तो मीनू बनाते समय ध्यान रखें कि महमानों को उड़त की डाल का बड़ा और दही ना फरोसें नहीं तो दोहरे पाप के भागीदार बनें आप अपना तो नाश करेंगे या आने वालों का भी नाश करेंगे और अतिती देवता है उसको जहर ना खिलाएं तो ऐसी एक सूची है मैंने तो आपको चारफा चीज़े बताई हैं विस्तार से आप पुस्तक में देख सकते हैं वो सूची ये कहती है एक सो तीन वस्तूओं की ये चीज इसके साथ ना काई तो बागवट्टी जी कहते हैं दो विरोधी चीज़े साथ में ना खाएं और वो कहते हैं कि अगर आपने ये सूत्र धारन कर लिया तो जिन्दगी पर आप निसंकोच बिना किसी रोक के जीवन बिता सकते हैं तो आज का एक सूत्र मैंने बोला फिर ये दूसरा सूत्र हुआ अभी तीसरे सूत्र पर चलता हूँ आज का बागवट्ट जी कहते हैं कि खाना आप जब भी खाएं जब भी खाएं तो उसको जमीन पर बैठकर ही खाएं जमीन पर बैठकर खाएं मैं जैसे बैठा हूँ ना इसको आयरुवेद की भाशा में कहते हैं सुख आसन ये आसन में खाना खाएं क्यों खाएं जी प्रशना आएगा आपके मन में तो बागवट्टी जी समझाते हैं कि जब आप इस आसन में बैठते हैं सुख आसन में तो आपके शरीर का जो जठर है ये जो है सबसे ज़्यादा तीवर है और इस आसन में इसकी तीवरता हमेशा मेंटेन रहती है आप अभी कुर्सी पर बैठे हैं इसमें तीवरता घड़ जाती है और खड़े हो जाएं तो बिल्कुल कम हो जाएगी कारण क्या है आप शरीर के बारे में थोड़ा जानते हैं हमारे शरीर में कई चक्र हैं कई चक्र है एक चक्र जो है यह जो पीछे है जहां पर आपका हिप जॉइंट्स और आपका यह जो मन का होता है जहां मिलते हैं वो सबसे महतुपूर्ण चक्र है यह प्रदीप्त होता है तबी मन दीप्त होता है जब आप इस इस्तिती में बैठें और इसका जठर पर सीधे असर है और ये असर आप अगर महसूस करना चाहते हैं तो जमीन पर बैठके ही खाएं और वो ये कहते हैं कि भोजन की जो थाली है वो आप बैठें उससे थोड़ा उपर रहे जिसमें आप खाना खा सकते हैं बाकी किसी में भी नहीं वो गाय का दूद जब निकलते हैं कैसे बैठते हैं बस उस इस्तिती में भी आप खाना खा सकते हैं उकडू गाय दूद निकालने का जो इस्तिती है बैठने का उस स्थिती में बैठके आप खाना खा सकते हैं लेकिन वो आपके लिए नहीं है इसको ध्यान से सुन लीजे क्योंकि आगे उन्होंने एक वाकिलिग दिया कि जो शरीर श्रम जादा करते हैं जो शरीर श्रम जादा करते हैं जैसे किसान जैसे हमारे कारीगर मजदूर उनके लिए उकडू बैठकर खाना खाना सबसे अच्छा खाते भी हैं माने वो चेले हैं सब बागवट के और आप जो शरीर श्रम कम करते हैं आपके लिए इस आसन में बैठकर खाना खाना अच्छा अब आप आस से एक observation कर लीजे कि जितने लोग इस बात से परिशान है कि उनका पेट आगे निकलाया है वो इस आसन में बैठके खाना खाना शुरू कर दें और तीन महिने के बाद फिर देखें तो उनका पेट पहले से कम ही होगा आगे नहीं आएगा और ये जो डाइनिंग टेबल पे बैठके खाना खाएंगे पेट आगे निकलता ही जाएगा क्योंकि कुरसी आपके लिए बनी नहीं है ये अंग्रेजों के लिए बनी है अंग्रेजों के लिए कुरसी इसलिए बनी है कि ठंड बहुत है न तो joints कड़क रहते हैं उनके, सभी joints कड़क होंगे, कठोरता आएगी, आपके याँ गर्मी बहुत हैं, तो आपके joints में flexibility है, तो आप आसानी से जमीन पर बैठ सकते हैं, कोई अंग्रेज नहीं बैठ सकता, जैसे मैं बैठ हूँ, अमरीकी नहीं बैठ सकता, क्योंकि घुटने क कड़क हैं, hip joints कड़क हैं, बैठने में तकलीफ है, तो उन्होंने अपनी तकलीफ को कम करने के लिए कुरसी का आविश्कार किया है, आदे तो बैठ हैं, पूरे नहीं बैठ सकते तो, वो आपके लिए नहीं है कुरसी, यह अंग्रेजों की देन है, तो मेरी आपको विंती ह कि dining table पे खाना ना खाएं, तो आप कहेंगे जी ले लिया, तो बहुत सारा कचरा भर रखा है, आप में घर में क्या करेंगे उसका, हमको हिंदुस्तानियों को पिछले 60-70 साल में या 100 साल में एक गजब बीमारी हुई है, दुनिया भर का कचरा घर में लाके रखना, हाँ, ये इतनी खराब बीमारी आईए हमको, कि बिना सोचे, बिना समझे, कचरा लाला के घर में रखना, रसोईयों में मैं घरगों में जाता हूँ ना, टीन टपरे के इतने डब्बे होते हैं, खाली हैं, फेकेंगे नहीं, समहाल के, समहाल के, कब काम आईगे मालूम नहीं, ले जो बाहर फेकना चाहिए, वो घर में सजा सजा के रखा हुआ है, और फेकने की बात करो, हरे, पता नहीं, कभी काम आजाए, और वो कभी साट साल में भी नहीं आता, सो साल में भी नहीं आता, तो उसी कच्रे में मैं गिनता हूँ आपकी डाइनिंग टेबल, अब आप जरा हिसाब निकालो जी, ये आपने लाके रखी है डाइनिंग टेबल, मानलो ये सौ स्क्वेर फिट की है, दस भाई दस की है, या मानलो पचास स्क्वेर फिट की है, पचास स्क्वेर फिट की जगे आपने घर में घेर रखी है, क्या भाव है, मदरास में जगे का, तीन हजार स्क्वेर फिट और पचास स्क्वेर फिट आपने घेर के रखा है जरह जोड़ लो ना 30,000 में 50 का गुणा करके और रोज का हिसाब निकाल लो तो एक तो खरीदा तब आपने पैसा बरबाद कर दिया अब इसको जगे को घेर के बरबाद कर दिया आप में तो अगर बन सके तो डाईनिंग टेवल नई निकाल सकते तो कोने में रख दें आप आखरी बात Aप कहेंगे राजी tela कुछ तो ऐसी बात करो यह डाईनिंग टेबल ले आए तो इसका कुछ तो उप्योग करो तो अगर आप सच में इमानदारी से डाइनिंग टेवल पर बैठके ही खाना खाना चाहते हैं, तो कुरसी पर ऐसे बैठ जाएं, जैसे मैं बैठा हूँ. डाइनिंग टेवल की कुरसी है ना, वो है, आपको उससे छूटता नहीं है, तो बागबटे जी तो मना करते हैं, मैं उसमें एक सजेशन दे रहा हूँ, कि जैसे मैं आसन में बैठा हूँ, कुरसी पर भी ऐसे ही बैठ जाएं, आलती-पालती मार के, फिर खा लीजें. लेकिन अच्छा तो नहीं है, लेकिन बीच का कोई रास्ता तो है, अब डाइनिंग टेवल निकले, इसमें तो समय लगेगा, क्योंकि मन से नहीं निकलती शरीर से निकलना तो आसान होता है, मन से नहीं निकलता, पता любимी कितने पैसे जमा करके ये अब ये निकले कैसे तो आप उसका अगर सचमें उपइयोग करना चाते हैं, तो डाइनिक टेबल पर कुरसी ऐसे बैठ जाए आसन मारके आलती-पालती मार के फिर खा लीजे और नहीं है अगर डाइनिंग टेबल तो बहुत सुखी है मत लाइए मेरी तो विंती है मत लाइए उसकी जगह लाना है तो छोटे छोटे पट्रे ले आईए जो आपके रसोई में बैठके आप खाएं तो बहुत अच्छा है अब आगे का एक सूत्र बहु लेकिन अगर आप खाई रहे हैं तो वो यह कहते हैं कि तुरंट विश्रान्ति लें खाते ही विश्रान्ति लें खाते ही आराम करें काम कोई सुबह का खाना अगर 10 बजे खाया या बारे बजे खाया या ज़्यारे बजे खाया तो खाते ही विश्रानती लें कब तक सब्सक्राइब Pretty Manit20 मिनट विश्रानती लें और उसको उन्होंने एक्सप्लेइं किया है कि वो विश्रान्ती जो होनी चाहिए, वो आपके शरीर को जो बाया हाथ है, इसको नीचे करके, दाए हाथ को उपर करके, वाम कुक्षी अवस्था में लेटे हैं, अब वाम कुक्षी को सरल भाशा में समझाता हूँ, भगवान विश्नु को लेटे हुए देखा, शेशनाग पर बस उसी परिस्थिती में लेटे हैं, उसी इस्थिती में लेटे हैं, विश्नु भगवान शेशनाग पर लेटे हुए, वो वाम कुक्षी की अवस्था है, खाना खाने के बाद हमेशा दुपहर को और सुबह इस अवस्था में जरूर लेटे हैं, क्यों? लेफ्ट साइ आप जानते हैं हमारे शरीर में दो नाडियां है वैसे तो तीन है तीन नाडियां एक सूरी नाड़ी है एक चंद्र नाड़ी है एक मद्दे नाड़ी है यही भोजन को पचाने में मदद करती है सूरी नाड़ी तभी चलती है जब आपकी चंद्र नाड़ी कम हो भोजन पचाना है सुबह का और दुपहर का सूरी नाड़ी तीवर होनी ही चाहिए तो लेफ्ट साइड में लेटो तो तुरन सूरी नाड़ी शुरू हो जाती है वैसे तो आगर आप स्वस्थ हैं तो खाना आपकी सूरी नाड़ी अपने आप शुरू हो जानी चाहिए नहीं हो रही है तो लेफ्ट साइड में लेट जाएए लेट ते ही शुरू हो जाए बीस मिनट जरूर लेट है फिर आप कहेंगे जी नीद आ गई तो बागवट जी कहते हैं ले लो एक जपकी वो ये कहते हैं रोको मत इस नीद को जो सूत्र उनों ने लिखा है कि दुपहर भोजन के बाद या सुबह भोजन के बाद अगर आपको आलस से है शरीर में तो वो कहते हैं कि बिना संकोच इस जपकी को ले लो बीस मिनट की जपकी ले लो जादा से जादा चालीस मिनट की ले लो इसके मैं इस सूत्र को वैसे कल विस्तार से समझाने वाला हूँ बागवट जी ने कल मैं उस सूत्र को लूँगा उसमें उन्होंने ये कहा है कि शरीर के चौदे वेग होते हैं वेग उनको कभी भी रोके नहीं उसमें से निद्रा है नीद जो है न ये एक वेग है तो वो कहते हैं क क्योंकि खाना खाते ही जठर अगनी प्रदीप्त होगी, अगनी प्रदीप्त होने के लिए मैंने आपसे कल समझाया था ना, बलड की जरूरत पड़ेगी, तो शारे शरीर का खून पेट में रहता है, जब तक खाना पचता है, तो बाकी अंगों को खून की कमी है, तो प्रेशर बढ़ेगा, सारा खून एक जगए आएगा, तो दूसरे अंगों पे तकलीफ आएगी कि नहीं, तो ब्रेन को प्रेशर आता है, तो ब्रेन रिलेक्स होना चाहता है, इसलिए भोजन के बाद आपको सुस्ती आएगी ही, ये प्रकर्ती का नियम है, तो आप ले लेना उस नीद को छोड़ते क्यों है, बहुत कीमती है, लोगों को मिलती नहीं, गोलियां खाते हैं, फिर भी नहीं आती, करोड़ों रुपई लेने वालों को मैंने देखा है, आती नहीं है नीद, आपको आ रही है तो बहुत सुखी है, तो आप दुपहर की जपकी ले ले, मैं आपको और एक छोटी सी जानकरी बताओं, कि बागबटी जी के इस सूत्र पर यूरोप और अमेरिका में बहुत रिसर्च हो रही है आजकल, आजकल, आस्ट्रेलिया में, ब्राजील में और मैक्सिको में कई कमपनिया ऐसी हैं, जिन्होंने लंच के बाद ब्रेक देना शुरू किया है, अपने करमचारियों को, और ब्राजील और मैक्सिको और आस्ट्रेलिया तीनों देश की सरकारें, 2008 में कानून बनने जा रही हैं, कानून बनने जा रहा है, कि हर एक करमचारी को लंच के बाद जबकी लेने के लिए ब्रेक देना कमपलसरी है तो सभी कमपनियों को ओर्डर आया है सरकार का कि अपने ओफिस की डिजाइन इस तरह से करो कि कोई भी करमचारी जहां बैठकर काम कर रहा है वहां जबकी भी ले सके जन कमपनियों में यह चल रहा है सिलसला मैंने उन से इमेल से कान्टेक्ट किया कि भाई यह तुम को कहां से याद आ गया यह तो बागबत्ट जी साड़े तीन हजार साल腐ले कहे गए तो उन्होंने का यहां साड़े तीन हजार पहले था हमारे याँ अब पहुंचा है हमको अब पता चला है हमने इस पे रिसर्च शुरू किया है तो उन्होंने ये महसूस किया है कि जिन करमचारियों को दुपेर खाने के बाद वो जपकी लेने की छूट दे रहे हैं उनकी काम करने की efficiency तीन गुना बढ़ गई है efficiency बढ़ रहे है तो वो कह रहे हैं कि पहले से ज़्यादा काम कर रहे है तनका उतनी ही है बस एक जपकी लेने की छूट उनको मिली है काम बढ़ गया उनका तो आप भी महसूस कर सकते हैं और माताओं बहनों को तो विशेश विंती है क्योंकि आपका घर का काम भी कुछ कम नहीं है किसी भी factory को चलाना बहुत आसान है घर चलाना बहुत मुश्किल काम है और घर में भी सबसे मुश्किल काम है बच्चों को बढ़ा करना मैं मानता हूं दुनिया में इससे बड़ा कोई काम नहीं तो आपको काम तो घर में भी है आप भी भोजन के बाद एक जपकी लेने का नियम बना ही लो सब काम छोड़कर जपकी ले लो आपे क्योंकि मैं आपसे ये कह रहा हूं मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आपके शरीर के स्वस्त रहने से ज़्यादा बड़ा कोई काम नहीं है दुनिया जो आपका शरीर दुरुस्त रहेगा तो घर आगे भी ठीक से चलता रहेगा, इसलिए कोई संकोच नहीं, कोई लिहाज नहीं कोई शरम नहीं, सास की शरम नहीं, ससुर की शरम नहीं, पती की शरम नहीं, बच्चों की शरम नहीं, आपने दुपेर का खाना खाया जपकी ले ही लो, 20 मिनट से 40 मिनट, जिंदगी आपकी सुखी रहेगे, जिंदगी भर आप सुखी रहेगे, इसमें कोई शरम की बात नहीं यह शरीर की जरूरत है जैसे भूख लगती है तो हम खाना खाते हैं इसमें क्या शरम करते हैं वैसे ही खाना खाते ही ब्लड प्रेशर बढ़ता है और ब्रेन को जादा प्रेशर बरदाश्ट नहीं है तो नीद लेना ही शरीर के लिए अच्छा है तो आप यह कर लो में काम करते हैं तो मैं अमेरिका यूरोप की उन कंपनियों की लिस्ट दे देता हूं जहां पर ये नियम बन चुका है आपके बैंक और बीमा वालों को वो लिस्ट दिखा दो कि जब ये अमेरिका और कनाडा और ब्रिटेन और उस्ट्रेलिया और न्यूजिलेंड में कानून बन सकता है तो हिंदुस्तान में क्यों नहीं बागवट्ट तो हिंदुस्तान के थे तो आपके बैंक और बीमा कंपनियों में भी कोशिश करो लेकिन आपको मालूम है ये जो हमारा बीपी ओ सेक्टर है यहां तो हो गया है गुणगाओं में चालू हो गया उन्होंने कोड़ देना शुरू कर दिया है तो अगर वहाँ हो रहा है वी प्यों सेक्टर में आयडिये सेक्टर में तो सब जभिजगे हो जाएगा धीरे यह आ जाएगा अब मैं आपको एक उल्टी बात कहता हूं गुज्रात में जाता हूं मैं राजिस्थान में जाता हूं जैपुर जैसे शहर में राज़कोट जैसे शहर में तो दुपहर को सारा बजार बंद रहता है राज़कोट में हजारों करोड का बिजनेस होता है रोजका दुपहर को कोई दुकान पर नहीं मिलेगा करोड़ पती से करोड़ पती कहा हैं जी खाना खाके जपकी ले रहें बहुत सुखी लोग हैं काठियावाण में मैंने देखा है क्या पोरबंदर, क्या राज़कोट, क्या जामनगर, क्या जूनागर, क्या अम्रेली दुपहर को बजार खुले गई नहीं और मैंने तो ऐसे ऐसे लोगों को देखा है कि ग्राहक आके खड़ा, करोणों रुपए लेखे सेट जी कहेंगे जी शाम को आना चार बजे के बाद अरे सेट जी मेरे पास बैक बराय रुपियों का शाम को ले आना मुझे अभी इतनी फुरसत नहीं है, मैं नीद ले रहा हूँ बहुत सुखी लोग है समय का सही सदुपियोग कर रहा है अब कुछ लोग गालियां देते हैं क्या निकम में लोग हैं, दुपहर को सोते हैं सो नहीं चाहिए पूना में आप चले जाएए पेशवाई के जवाने से पूना के लोग दुपहर को खाने के बाद जरूर नीद लेते हैं पेशवाई ने इसके लिए बहुत प्रचार किया था, बागवट के इस सूत्र का तो वहां भी है, पूना में भी है जो पुराने शहर है न हिंदुस्तान में हर जगे ये देखने को मिलेगा दुपहर के खाने के बाद सब जबकी लेंगे ही तो करनाटक में भी है तमिल नाडू का मुझे मालूम नहीं क्योंकि ज़्यादा मैं घूमा नहीं लेकिन आप ये ध्यान रखो कि ये जो नियम आप पालन करो तो ये प्रकरती के अनकूल है शरीर के अनकूल है इसलिए इसमें शरम नहीं जियक है अच्छा अब इसका उल्टा सूत्र है आगे का वो ये कहते हैं कि दुपहर और सुबह के खाने का अगर आपने नीद लिया है खाने के तुरन बाद तो रात का भोजन माने शाम का भोजन रात से मतलब हमेशा शाम ध्यान रखना तो शाम के भोजन के बाद कभी भी विश्रान्ती नहीं लेना उल्टा है विल्कुल सुबह का भोजन किया तब तो विश्रान्ती जरूरी है शाम का भोजन किया तो दो घंटे तक विश्रांती नहीं लेना दो घंटे माने छे बजे खाना खा लिया तो आठ बजे ही जाना सोने के लिए उसके पहले नहीं पांच बजे खाया तो साथ बजे दो घंटे तो विश्रांती लेना ही नहीं क्यों सुबह का जो है क्रम शाम को उल्टा है सुब़ सुर का प्रकाश है पवन का इसपर्ष बहुत तीव रहे शाम को सुरी का प्रकाश बिलकुल नहीं तो शरीर की बाइयो कैमिस्ट्री पूरी बदल जाते है सुब़ और शाम सुब़ कच तरे के हर्मोन्स हैं तो शाम के लिए वो observation करके कहते हैं कि कभी भी खाने के बाद तुरंत सोना नहीं अगर सोएंगे तो heart attack, diabetes सब बीमारी आने की संभाव तो शाम को खाने के दो घंटे बाद तक ना सोएं सुबह खाते ही जरूर विश्रानती लें अब आके एक तीसरा सुत्र उन्होंने लिखा ह दोनों को शायद मिलाया उन्होंने वो कभी भी एक्स्ट्रीम पे नहीं गए बागवट जी बीच में ही रहे मिडिल मार गहें मद्य मार गहें वो यह कहते हैं कि सुबह और शाम को अगर जो आप ये दोनों नियम पालन नहीं कर पाते किसी कारण से करें तो बहुत अच्छा नहीं कर पाते तो वो ये कहते हैं कि दस मिनट के लिए वजरासन में जरूर बैठ जाएं सुबह और शाम दोनों सुबह का नियम अगर आप पालन नहीं कर पाते माने विश्रांती नहीं ले पारें किसी कारण से और शाम का भी नियम पालन नहीं कर पारें दो घंटे तक आने के बाद सुबह भी और शाम को भी और प्राणायाम और योग में महरशी पतंजली ने कहा है कि भोजन के बाद जो किया जाने वाला आसन है वो ये एक ही है बाकि कोई आसन आप नहीं कर सकते और महरशी पतंजली कहते हैं महरशी पतंजली बागवट के बाद के हैं महरशी पतंजली कहते हैं कि अगर वज्रासन में कोई बैठता है तो शरीर बिलकुल वज्र के जैसा ही होता है वज्र आप समझते हैं एकदम कठोर मजबूत अब मैंने हिंदुस्तान के कई लोगों को देखा गांदी जी को तो मेरे आँखों से नहीं देखा शुबाकान जी ने गंटों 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 और आप देखों एकदम पतला दुबला शरीर और अंग्रेजों की लाठी खाने को हमेशा तैयार वह वज्रासन की क्रपा है गांदी जी कोई आसन नहीं करते थे कोई प्राणायाम नहीं करते थे सुबह घूमने जरूर जाते थे लेकिन हमेशा य तीन तीन गंटे तो लोगों ने उनको देखा बिना हिले-डुले वजरासन में बैठके चिट्थी लिख रहें किताब पढ़ रहें वगरा वगरा तो दस मिनट तो कनिवनतम करें ही जादा से जादा अगर आप कर सकें समय समय पर वजरासन में बैठते रहें तो शरीर की और एक चौथा सूत्र बता देता हूं हमारे बागवट रिशी कहते हैं कि आप जब खाना खा रहे हैं तो खाना खाते समय आपका चित और मन दोनों शान्त रहने चाहिए चित और मन दो अवस्थाएं चित की है मन की है मौडर्न साइंस में न चित है न मन है वो ब्रेन की बात करते हैं माइंड की बात करते हैं माइंड अलग है मन अलग है ब्रेन अलग है चित अलग है तो वो कहते हैं चित और मन दोनों शान्त रहें तो चित और मन को शान्त रख खाने के पहले अगर इश्वर की प्रार्थना आप कर रहे हैं कोई सूत्र बोल रहे हैं तो निश्चत रूप से आपके मन और चित्त में शांती आएगी तो खाने के पहले मन और चित्त को शांत करें बजन के द्वारा या तो भगवान की प्रार्थना के द्वारा कोई मंत्र के द्वारा कोई सूत्र के द्वारा जैसे आप करना चाहें वो करें और एक सूत्र बहुत महत दुका वैसे तुम्हें परसों कहने वाला हूं लेकिन आज मैं कह रहा हूं इसलिए क्योंकि वो इससे जुड़ा हुआ है बागवट जी एक जगे लिख रहे हैं सूत्र में कि भी विग्यान है तो वो कहते हैं कि इसका जरूर ध्यान रखे हैं क्या ध्यान रखे हैं तो वो कहें हमेशा आपको विश्रांती लेते समय वो कहते हैं को沒關係 के कारण आप पूर्व में सिर नहीं कर सकें तो दक्षण में जरूर कर ले South में तो या तो East और या South जब भी आराम करें लेटें तो सिर हमेशा पूर्व में ही रहे पाउं हमेशा पश्चिम में रहे और कोई मजबूरी हो तो दूसरी दिशा है दक्षण दक्षिन में सिर रखें उत्तर में पाऊं आगे के सूतर में बागवट जी कहते हैं कि उत्तर में सिर करके कभी भी ना सोएं उत्तर नौर्थ फिर आगे के सूतर में लिखते हैं कि उत्तर की दिशा मुरत्यू की दिशा है सोने के लिए उत्तर की दिशा दूसरे कई कामों में बहुत अच्छी है पढ़ना है, लिखना है, अभ्यास करना है तो उत्तर में मुह रखके करें लेकिन सोने के लिए उत्तर बिलकुल निशिद है अब बागवटी जी ने लिख दिया मैंने देखना शुरू किया जब से ये पढ़ा तो मैं गाउं में भी बहुत जाता हूँ तो कई बार गाउं में मैंने ऐसी इस्तती देखी है किसी का मृत्ति हुई तो मुझे अंतिम संस्कार में जाना पढ़ा तो मैं देखता हूँ कि वहाँ पंडिजी खड़े हो गए अंतिम संसकार के सूत्र बनना, तो पहला ही सूत्र वो बोलते हैं संस्कृत में, हर गाहों में पंडिजी, मृत का शरीर उत्तर में करो, मने सिर उत्तर में करो, पहला ही मंत्र है, पहला ही मंत्र बोलेंगे मृत व्यक्ति का सिर उत्तर में करो, और हमारे देश में आरी समाज के एक संस्थापक रहे स्वामी द्यानिंद सरस्वती उन्होंने भारत में जो संसकार होते न जन्म का संसकार है गर्बाधान संसकार है मृत्यू भी एक संसकार है तो उन्होंने कुस्तक लिखी है संसकार विधी उसमें पहला ही सूत्र है मृत्यू के लिए तो उसमें वो कह रहे हैं कि सबसे पहले मृत्य व्यक्ति का सिर उत्तर में करो उसके बाद विधी शुरू करो अब ये तो हुआ बागवट्ट जी का दयानन जी का वगरा अब मैं विध्यान जोड़ रहा हूँ इसमें ये मेरा अपना explanation है क्यों आज का जो हमारा दिमाग है न ये क्यों के बिना मानता नहीं हाँ क्यों क्यों ऐसा करें कारण उसका बिलकुल साफ है आधुनिक विध्यान ये कहता है कि आपका जो शरीर है और आपकी जो प्रत्वी है इन दोनों के बीच में कोई बल काम करता है प्रत्वी और शरीर के बीच में इसको हम कहते हैं गुरुत्व आकरशन बल gravitational force अब ये कैसे काम करता है प्रत्वी के बारे में आप जानते हैं प्रत्वी का उत्तर, प्रत्वी का दक्षन, ये दोनों सबसे ज़्यादा तीव्र हैं गुरुत्व आकर्शन के लिए, प्रत्वी का उत्तर, प्रत्वी का दक्षन एक चुम्बक की तरह से काम करता है, गुरुत्व आकर्शन के लिए, आपका जो शरीर है, इसका ये है उत्त सिर जो है ना शरीर का उत्तर है और पाउं दक्षिन है तो सिर का उत्तर और प्रत्वी का उत्तर आप अगर प्रत्वी में उत्तर की दिशा में सिर करके सो गए बागवट जी कहते हैं नहीं सोना मान लो सो गए तो आपका सिर का उत्तर और प्रत्वी का उत्तर उत्तर दोनों स साथ में आएं तो force of repulsion काम करता है विज्ञान यह कहता है force of repulsion माने प्रतिकरशन बल लगेगा तो आप ऐसे ऐसे समझो है इसको कि ये उत्तर है और आपने उत्तर में सिर किया तो उधर से एक प्रतिकरशन बल आपके शरीर पर काम करेगा तो ये में अगर संकुचन आया तो ब्लड प्रेशर पूरी तरह से कंट्रोल के बाहर जाएगा क्योंकि ब्लड को भी प्रेशर आएगा क्योंकि शरीर को प्रेशर आया ना तो शरीर में खून है खून को भी प्रेशर आएगा और अगर खून को प्रेशर है तो नीद आएगी ही नही मन में हमेशा धड़पड धड़पड चलती रहेगी हिर्दय की गती हमेशा तीवर रहेगी तो उत्तर की दिशा प्रत्वी की है जो नौर्थ पोल कहलाती है हमारे शरीर का उत्तर ये है सिर अगर ये दोनों एकी दिशा में हो force of repulsion काम करेगा प्रतिकरशन बल लगेगा शरीर में संकुचन आएगा नीद आएगी ही नहीं अब इसका उल्टा कर लो आपका सिर दक्षण में कर दो ठीक है प्रत्वी का दक्षण में आपका सिर कर दो तो आपका सिर तो नौर्थ हुआ और प्रत्वी का दक्षण हुआ, साउथ हुआ, तो आपका नौर्थ माने उत्तर और प्रत्वी का दक्षण, ये दोनों एक दिशा में हैं, तो force of attraction काम करेगा, एक बल आपको खीचेगा, और अगर आपके शरीर पर खिचाओ पड़ेगा, मान लीजिए, आप लेटे हैं, और ये प्रत्वी का दक्षण है, और इधर आपका सिर है, तो आपको खीचेगा अगर कोई, तो शरीर थोड़ा सा बढ़ा होगा, जैसे रबर खिचती है ना, elasticity, ऐसे ही शरीर में थोड़ा सा बढ़ा हो आएगा, जैसे ही शरीर थोड़ा सा बढ़ा, तो बॉड़ी में रिलेक्सेशन आ गया, आप अंगड़ाई लेते हैं, शरीर को तान देते हैं, फिर क्या लगता है, बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि शरीर को ताना, तो उसके बाद शरीर में थोड़ा बढ़ाओ आया आप बहुत रिलेक्स फिल करेंगे तो इसलिए बागवट जी ने कहा कि दक्षन में सिर करेंगे तो शरीर पर force of attraction है उत्तर में सिर करेंगे तो force of repulsion है force of repulsion में शरीर पर दबाओ पड़ता है force of attraction में खिचाओ पड़ता है खिचाओ और दबाओ एक दूसरे के विपरीत है दबाओ से शरीर में संकुचन आएगा तो खिचाओ से शरीर में थोड़ा सा फैलाओ आएगा तो फैलाओ है तो आप सुखी नीद लेंगे और उस पर दबाओ है तो नीद नहीं है इसलिए उन्होंने बहुत बहतरीन विशलेशन दिया है ये विशलेशन मैं मानता हूँ जिन्दगी के सारे मानसिक रोगों को खतम करने का अकेला है सूत्रे नीद अच्छी अगर ले रहे हैं आप तो समझ लीजे दुनिया में बहुत सारी चीज़ें आपके शरीर से बार भोजन अच्छा है नीद अच्छी है और क्या चाहिए तो आप नीद अच्छी लें ब्रेन हमेशा आपका force of attraction पे रहे इसके लिए दक्षन में सिर करके सोना बहुत अच्छा और नहीं तो पूर्व में करना अब पूर्व क्या है पूर्व के बारे में प्रत्वी पर रिसर्च करने वाले सब वैग्यानिकों का कहना है कि पूर्व नीट्रल है पूर्व जो है ना नीट्रल है ना तो वहां force of attraction है जादा ना force of repulsion है और अगर है भी तो दोनों एक दूसरे को balance किये हुए है इसलिए पूर्व में सिर करके सोईंगे तो नीट्रल आप भी रहेंगे तो आसानी से नीद आएगी और अच्छी नीद आएगी पश्चिम का आप पूछेंगे जी पश्चिम के लिए अभी research होना बाकी है बागवट्टी जी मौन है उस पर कोई explanation देकर नहीं गए है और आज का science भी लगा हुआ है कोई research अगर आ गई तो मैं जरूर आप तक प्रिशित करूँगा पश्चिम के बारे में सोने के हिसाब से वैसे तो बहुत research हो चुकी है पश्चिम पर वास्टूवालों ने बहुत काम कर लिया है कि पश्चिम में क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए लेकिन सोने के हिसाब से sleep के हिसाब से जो सूत्र में बात कर रहा हूँ वो researches पश्चिम पर कम हुई है बागबटी जी कहते हैं कि किन को पूर्व में सिर करके सोना और किन को दक्षण में उन्हेंने कैटेगरी बना दे तो वो कहते हैं जो साधू है जो सन्यासी है जो ब्रह्मचरिका पालन कर रहे है जो ग्रहस्त जीवन नहीं जी रहे है जो दुनिया की मोह माया से दूर है इन सब को पूर्व में ही सिर करना हमेशा और जो दुनिया चला रहे हैं घर चला रहे हैं ग्रहस्ती चला रहे हैं परिवार चला रहे हैं पत्नी के साथ रहे हैं बच्चों के साथ उनको दक्षन में ही सिर करना अब यहां बिल्कुल क्लियर हो गया अब कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए आप जितने लोग हैं सब अपना परिवार चलाने वाले घर ग्रहस्ती चलाने वाले दुनिया चलाने वाले लोग हैं तो आप तो आज ही अपने बैड की पूजिशन बदलो दक्षुन में सब क के सिर होने चाहिए बैड के और मेरे जैसे लोग जो शादी नहीं करते ब्रह्मचारी हैं वगरा वगरा इनको पूर्व में ही सोना सादू जी सादवी जी जो भी हैं जिनको अपने जीवन में नेश्टिक ब्रह्मचारी का पालन करना है सादू महत्मसंत इनको पूर्व में नहीं सोना है सिर रखके और आप जैसे लोग जिनको घर ग्रहस्ती चलानी दक्षन अब यहां कोई कंफ्यूजन की गुंजाईश नहीं है आप अपना याद रखो मैं मेरा याद रखा अच्छा आज के लिए इतने ही सूत्र अब आप सवाल पूछ सकते हैं जरूर सुलाईए जिन बच्चों की लंबाई आपको कम लग रही है आप हमेशा उनका सिर दक्षन में रखके सुलाईए थोड़े तीन-चार साल के बाद आपको खुद महसूस हो जाएगा लंबाई बढ़ती हुई दिखाई देगी राजे भाई खल आपने बताया था सुबह उड़ता ही पाने बिना चाहिए लेकिन जैन दर्म में यह बताता है कम से कम 48 मिनिट का नियम है ना सुर्योदे होने के 48 मिनिट के बाद वो बिलकुल नियम सही है पक्का है वो नियम क्या है वो हमें समझने की बात है वो नियम ऐसा है जो पानी है ना पानी बहुत सारी जीवराशियों का संग्रे है अब यह थोड़ी सूक्ष्म की बात है मैं जाना नहीं चाहता था लेकिन स सुक्ष्म जीव राशियों का संग्रह है आप चाहें तो पानी में लेंस लगा के देखें करोणों करोणों सुक्ष्म जीव आपको दिखाई देंगे इधर उधर भागते घूमते अगर देख लें तो दिली नहीं करें पानी पीने के लिए ये तो सुबह सुबह क्या होता है कि आपका जो मुझ है ये जो लार है न ये मैंने आपसे कहा कि सुबह के समय सबसे ज़्यादा तीवर होती है medicinal property ज़्यादा होती है इस लार की तो अगर आपने उठते से ही पानी पिया तो उसमें पूरी संभावना है कि ज़्यादा जीव राशी की हत्या होगी इसलिए जेन दर्शन ये कहता है अनावश्यक हिंसा से बचो हिंसा से बच सके है ये आदर्श है लेकिन अनावश्यक हिंसा से जरूर बचो अनावश्यक जरूरी नहीं है तो उसको हिंसा मत करो तो अनावश्यक हिंसा से बचने के लिए जेन शास्त्रों ने जेन आचारेों ने ये कह दिया जी अड़तालीस मिनट के बाद पियो ये अड़तालीस मिनट में क्या हो जाता है अड़तालीस मिनट में आपके मूँ की जो लार है ना इसकी जो छारियता है ये कम हो जाती है आलतु हिंसा से बचने के लिए जैन दर्शन ने ये कहा कि नवकार्शी यो एक शब्द इस्तेमाल करते ना हाँ तो ये उसके साथ उन्होंने जोड़ा वो 48 मिनट का कैलकुलेशन बागभट जी का भी है वो ये कहते हैं कि सुबह उठते ही 48 मिनट तक अगर आप इंतजार करत हैं तो मुँकी जो लार है इसकी छारियता कम होना शुरू होती है तो उठते ही पानी पीने में अगर आप जैन दर्शन पालन करते हैं तो 48 मिनट ध्यान रखो और अगर आप जैन दर्शन पालन नहीं कर रहे हैं तो आपके लिए शायद हिंजा हिंजा का उतना महत नहीं है लेकिन करें तो आपके लिए भी अच्छा है तो आप बोलेंगे जी 48 मिनट तक क्या करें बैठे रहें तो भगवान का नाम ले लो आप ईश्वर का जाप कर लो मंतर का जाप कर लो कुछ कर लो और फिर पानी पियो फिर उसके बाद आपकी दिन चर्या शुरू करो ये जैसे जनम होता है तो बच्चे को सहद और घीग चटा जाता है एक ऐसा संसकार है तो वो कैसे जी ये जो संसकार है ना बच्चे को जनम लेते ही शहद घी चटाने का इस संसकार को करते समय जो लोग है ना कुछ चीजों का ध्यान नहीं रखें तो तकलीफ है आयुरवेद क कहता है कि शहद और घी बरावर मात्रा एक साथ कभी भी लेंगे तो जहर ही है लेकिन कुछ भारत में ऐसे समू हैं जो अपने बच्चों को ये करते हैं शहद और घी चटाते हैं लेकिन सभी लोग भारत में ऐसा नहीं करते हैं बहुत सारे लोग नहीं भी चटाते हैं लेकिन कहते हैं कि जी हमने शहद और घी साथ में चटाया तब जब उसमें गाय का मूत्र थोड़ा मिलाया था या गाय के गोबर का रस डाला था अब यह जो गाय का गोबर और गोमूत्र की जैसे बात आती है तो तुरंद मेरे ख्याल में आता पंच गव्य बनाते ना पंच अमरत या पंच गव्य तो उसमें शहद और घी भी होता है लेकिन गोमूत्र के साथ या गोबर के रस के साथ फिर हम लोगों ने थोड़ा काम किया कि यह गोमूत्र अगर मिला दिया शहद और घी में तो क्या इसकी विश्कारकता कम हो गई तो बाद में एक कल या नहीं तो परसो मैं इस पे विस्तार से आने वाला हूँ कि गाए के मूत्र को मिलाते ही शहद और घी एक दूसरे के साथ मिलने को तयार है माने उनकी दुश्मनी कम है माने गाय के मूत्र में एक केमिकल है जिसका नाम है सल्फर ये सल्फर दुनिया का अकेला केमिकल है जो दो विश्के बीच में डालो तो दोनों को न्यूट्रल करता है लेकिन खुद का प्रभाव बढ़ाता है तो सल्फर बढ़ता है ये ना करें, ये मेरी विंती है आप इसको बच्चे को अगर चटाना को खाली गी चटा दे, अगर चटाना तो खाली शेश्ट चटा दे, शेहद और घी मिला कर ना चटा है. एक ही कंडिशन है कि जब बच्चे को कोई ऐसा गंबीर रोग ना हो अगर मान लो कोई बहुत गंबीर रोग है जिसमें विश ही देना है मान लीजे कई रोग ऐसे हैं जिसमें विश दवा का काम करता है ऐसे कई रोग हैं जिसमें विश दवा का काम करता है उस कंडिशन में जरूर बच्चे को दिया जा सकता है जैसे एक बहुत खराब रोग होता है कई बच्चों को होता है जन्म लेते ही उनके शरीर का जो तवचा है ना उनका रंग बदलना शुरू होता है कई बच्चों को मैंने देखा एकदम तामई कलर के हो जाते है ये जो कौपर होता ने कौपर तामा तामर उसी रंग के बच्चे की इसकिन होना शुरू हो जाती है उस बच्चे को जरूर शहद और घी ही चटाना पड़ेगा नहीं तो ठीक नहीं हो उसके लिए वो काम आएगा तो अलग-अलग करिस्तितियों में लेकिन सामन्य बच्चे के लिए ये ठीक नहीं है उपयोगी नहीं जी स्रीमान जी आईरुवेदिक दवाओं के साथ जो डाक्टर की दवाओं भी चल रही है तो उसको ले सकते हैं बिलकुल मत लीजे दवा जो है ना आप भरोसे से आईरुवेद की लीजिए तो उसे ही आपको बहुत बड़े परिणाम मिल जाएंगे एलोपैधी की दवाओं साथ में खाएंगे तो कोई अच्छे परिणाम तो नहीं अगर आप चूना जादा खाएं तो अर्जुन की चाल से आज तक मैंने नहीं सुना किसी को पत्री होई है क्योंकि अर्जुन की चाल में जो कैल्शियम है वो बहुत ही कम है और जो है वो बहुत आसानी से घुलनशील है वो आसानी से होता है पत्री होने की संभावना तभी है जब आप ज़्यादा चूना खाएं जी पेशाप करने के पस्याद पानी पीना ठीक है या पहले पानी पीना कल तक इंतिजार कर लीजे इस नियम के लिए ये कल आने ही वाला है आप पूछिये क्या जी काड़ा काड़ा शाम को भी पी सकते हैं लेकिन सुबह सबसे अच्छा शाम को चाहें तो पी सकते हैं लेकिन सुबह सबसे अच्छा शाम को पीएंगे तो नुकसान तो कुछ नहीं है लेकिन फाइदा भी बहुत नहीं आएगा फाइदा सबसे ज़्यादा काड़े का लेना है तो सुबह पाई जी जी इनको चाय पीने की आदत है सुबह उठते ही बहुत लोगों को होगी इसका नुकसान बताएं देखिए मैं एक ही मिनिट में आपको बताना चाहता हूँ कि चाय जो आप बनाते हैं उसमें चाय से ज्यादा नुकसान है चीनी ये जो शुगर है ना चीनी इसका चाय के साथ कोई मेल नहीं है अगर आप चाय पी रहे हैं मैसे तो मत पी हैं क्योंकि आपकी तासीर के अनकूल नहीं है चाय के जो chemical है ना भारत के लिए उपियोगी नहीं है भारत में रहने वाले लोगों के लिए यूरोप और अमेरिका के लिए बहुत अच्छी है यही चाय हमारे लिए वो जहर है काफी तो और भी जादा गरम देशों में चाय काफी अच्छी नहीं है फिर भी अगर आप पी रहे हैं, आप मानते हैं कि खराब हैं लेकिन क्या करें आदत से मजबूर है, तो मैं एक तरीका बता देता हूँ, वो तरीका ये है कि चीनी की जगे गुड़ की चाय पी लीजे, क्यों पी लीजे, वो समझ ये, गुड़ जो है ना छारी ये है, और ची चीनी है ना, अमली ये है, चीनी जब डिसिंटीग्रेट होती है, तो उसके जो अंतिम परिणाम है, वो एक एसिड के रूप में ही है, और गुड़ जब डिसिंटीग्रेट होता है, तो उसका अंतिम परिणाम है, वो छार के रूप में है, आपके पेट में अमल वैसे ही ब गुडवाली पियें, अब गुडवाली चाय जब पिएंगे तो दूद नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि दूद फट जाएका गुड़ से, क्योंकि दूद और गुड़ की दोस्ति नहीं है, तो फिर बिना दूद की चाय पिएं, तो आप काली चाय पियें गुड डाल के पियें और मेरी छोटी सी एक बात अगर मान लें कि अगर काली चाय गुड डाल कर आप पी रहे हैं तो थोड़ा अशा नीबु का रस डाले हैं तो न्यूट्रिलाइज होगी है नीबु का रस ऐसे डिख है गुड जो है न छारिये है तो गुड मिलाई हुई चाय को अगर नीटरल करना है तो थोड़ा नीबू डालकर नीबू की चाय पिए ठीक है? ऐसा कर लेकिन इसको पीने से पहले पानी जरूर पिए वो नियम न बोले जी हाँ इसलिए मैंने बोला कि गुड में जो है न छार है और नीबू जो है ऐसे डिक है तो छार अमल मिलें तो नीटरल होगा तो नीटरल चाय हो जाएगी जब आप पिएंगे मैंने चाहता कि छार ये तत्तु भी जादा जाए आपके पेट में क्योंकि छार भी नुकसान करता है तो गुड डाल दिया तो छार पन आया चाय में तो थोड़ा दो तीन बून नीबू के रसकी डालिये तो फिर नीटरल हो जाएगा वो आप पिएंगे तो जीवन भर आप बिना किसी दुख और तकलीफ के पी सकेंगे और अगर आपको बन पाए तो हरे पत्ते की चाय ही पिएं ये जो चाय आती है न बजार में टी डस्ट ये आप में से किसी के लिए भी अच्छी नहीं आपको अगर पत्ते वाली हरे पत्ते वाली चाय मिल रही है तो वो कम से कम इतना जरूर फाइदा है कि वो एंटी ऑक्सिडेंटल प्रोपरिटी वाली है क्योंकि हरे पत्ते को सीधे निकाल कर सुखा कर आप बना रहे तो वो इस से बहतर है जो चूरे वाली चाय आप पी रहे थोड़ी बहतर है कई देशों में हमने देखा है कि भोजन लेते समय वजरासन में बैठके भोजन लेते हैं इस्टरन कंट्रीज में करते हैं इंडोनेशिया में, मलेशिया में थोड़ा सा मंगोलिया में जाएं तो वहां भी करते हैं वजरासन में बैठकर वो लोग भोजन कर सकते हैं आपके लिए उतना अनकूल नहीं है क्योंकि आपको भोजन के बाद वजरासन करना अनकूल है भोजन करते समय आपके लिए सुखासन या उकडू बैठकरासन वोई अनकूल है अब यह क्यों है एक दिन रुख जाईए परसों मैं एक्स्प्लेन करने ही वाला हूँ और मैंने यह भी नोटिस किया है कि यहां के लोग भोजन लेने के बाद शहद लेना वाजिब समझते हैं इसलिए क्योंकि डाइजिशन में हेल्प करता है लीजिए ना मैंने मना नहीं किया लेकिन जैन दर्शन का पालन अगर आप कर रहे हैं तो मत लीजिए और अगर आप जैन दर्शन में पालन नहीं कर रहे हैं अपने जीवन को तो आप शहद लेने के लिए स्वतन्त रहें जैन दर्शन में हैं तो मैं स्ट्रिक्ली बोलूँगा ना करें क्योंकि उसमें हिंसा और अहिंसा की बात आएगी शहद जो है न जीवराशियों का समू है और बड़ी मक्खी के शहर में जादा जीवराशिया पानी कितना लेना चाहिए ये सब के लिए अलग-अलग है तो इसका सूत्र बता देता हूँ हर व्यक्ति को कितना पानी पीना चाहिए आप अपना वजन करिये वजन अगर साथ किलो वजन है तो दस से भाग दीजिये इसमें तो छे आएगा और दो घटा दीजिये तो आप 24 गंटे में 4 लीटर पानी पी सकते हैं अगर सत्तर किलो वजन है तो दस से भाग दीजिये साथ आएगा दो घटा दीजे तो 5 लीटर पूरे 24 गंटे में पानी पी सकते हैं किसी का वजन 40 किलो है 10 से भाग दीजे चार आएगा 2 घटा दीजे 2 लीटर पानी पूरे दिन में पी सकते हर व्यक्ति अपने वजन के हिसाब से पानी तै कर ले जितना वजन